हे गाइस, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो ये MONS AWAKEN की बैटल है तो बहुत ज़्यादा मुशक्क़त करके मैं यहाँ पे जीतता हूँ, क्योंकि यार यहाँ पे प्लेयर्स ना बहुत सारे पुराने प्लेयर्स ही खेलते हैं, न्यू प्लेयर्स यहाँ पे ज़्यादा आते नहीं हैं, क्योंकि अब तुमको पता है एज सर्वर सबको मिलता नहीं है, that's why. Battle में तो यार बहुत मज़ा आने वाला है। फिलहाल यहाँ पे मैं उसको बर्न करने की कोशिश करता हूँ, तो ये पहला गया विलोविस्प और भाई इसको लग गया, उसने मुझे पकड़ लिया हुआ है। मुझे पता पेरिस सॉन्ग तो मैं यहाँ पे दे नहीं सकता। पहले मैं यहाँ पे वर्लपूल यूज़ करता था ताकि किसी भी पोकेमोन को ट्रैप करके मार सकूँ, बट यहाँ पे मुश्किल ये हो जाता था ना कि यार थोड़ा सा वक्त लग जाता था, वो मुझे पसंद नहीं था। That's why यहाँ पे विलोविस्प मैं यूज़ कर रहा हूँ आपसे। तो मैजिक कोट विलोविस्प यूज़ कर रहा हूँ। देखो मैजिक कोट का यहाँ पे यूज़ कितना अच्छे से तरीके से होने वाला है। आ, मैंने मैजिक कोट यूज़ किया, शायद उसको पता नहीं है कि मैजिक कोट का रिफ्लेक्शन पड़ेगा तो उसका ही हालत ख़राब हो जाएगा मेरे ख्याल से। नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कि वो अगर सोचता हो कि मैं मैजिक कोट यूज़ नहीं करने वाला हूँ, रॉक स्मैश यूज़ करके मेरा डिफेंस माइनस कर रहा है, माइनस वन तो कर दिया, शायद वो दूसरा पोकेमोन लाएगा, बट नहीं लाता वो। मैं यहाँ पे विलो विस्प मारता हूँ ताकि वो बर्न हो जाए, फिर एक आस्ते आस्ते मर जाए, बट डिफेंस टू कर देता माइनस। भाई अब वो कौन सा पोकेमोन लाएगा, ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। भाई अब मैं कौन सा पोकेमोन बाई करने वाला हूँ या फिर वो एक्सटेंड करने वाला हूँ, क्योंकि यार देखो मैंने पहले ही कहा था कि ये इवेंट जो है ना वो एक्सटेंड हो जाएगा और हुआ भी। तो भाई मैंने ना बिल्कुल भी रिस्क वगैरह वाला होता है ना कि थर्टी Event items कलेक्ट करने के बाद भी मैंने कोई पोकेमोन बाय नहीं किया हुआ था उस वक्त, क्योंकि उस वक्त कोई अच्छे पोकेमोन थे भी नहीं। बट इस बार अच्छे अच्छे पोकेमोन आए हुए हैं। फिलहाल यहाँ पे सिक्सटी Event items में कुछ ऐसे है पोकेमोन जिनके बारे में थोड़ा सा जानकारी देना जरूरी है, लाइक मेगा आइस एम्परस, ये स्पेशल अटैक टाइप पोकेमोन है, इसके बाद स्पेशल अटैक are to move है, ऑफकोर्स से बात है। अगर स्पेशल अटैक टाइप पोकेमोन होगा तो R two move special attack ही होगा। और भाई ये मतलब तुम ना ग्रास से या फिर सॉरी ग्रास से तो नहीं कर सकते हो, हाँ मेगा गेंगार तुम ग्रास से बना सकते हो क्योंकि गेंगार अवेलेबल है ग्रास में। और मैंने ना सारा वीडियो बना रखा हुआ कि कौन कौन सा डायरेक्ट इवॉल्व होने वाला पोकेमोन वो कौन कौन सा ग्रास में कहाँ कहाँ रीजन किस किस में मिलता है, ठीक है। तो उसका वीडियो तुम लोग को आ, सारा का सारा मिल जाएगा मेरे प्लेलिस्ट में, वहाँ जाकर एक बार चेक कर लेना। ओके भाई अब मैं एक चीज़ और बता दूं तुम लोगों को कि थर्टी Event items में दो पोकेमोन बहुत अच्छे आए हुए हैं, मतलब मेरे अकॉर्डिंग, मेरे ओपिनियन के अकॉर्डिंग, तुम्हारे नहीं पता, तुम्हारे कोई अगर फेवरेट पोकेमोन है तो प्लीज़ गो फॉर it. यहाँ पे सेलेबी, मेगा सेलेबी जो कि एक fetter टाइप पोकेमोन है, और ये fetter पोकेमोन बहुत ही मुश्किल से आता है यार, तुम इसको जल्दी से कलेक्ट भी नहीं कर सकते हो क्योंकि ये थोड़ा सा रेयर है। तो थर्टी Event items है मेरे पास, मैं सोचा था कि मैं सेलेबी ही ले लूँ, या तो सेलेबी लूँगा या तो आरकेएस। तो मैंने डिसाइड कर लिया यहाँ पे क्या लेने वाला हूँ। मैं यहाँ पे दो तीन सेलेबी ही बाई करने वाला हूँ, कम से कम सिक्सटी या फिर सेवेंटी तक तो Event items मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। डूड यहाँ पे मेरे पास एनर्जी खरीदने के ज़्यादा चांसेस तो नहीं रहते हैं, that's why यहाँ पे थर्टी ही है मेरे पास। और MONS AWAKEN में मेरे पास होगा फोर्टी, अराउंड फोर्टी का होना चाहिए, क्योंकि दो दिन में मैंने वो कलेक्ट कर लिया हुआ था। ऑफकोर्स वहाँ पे मेरे पास ज़्यादा एनर्जी मिलता है ना, इसलिए। तो यहाँ पे आरकेएस मैं सोच रहा था बाई करूँ, बट मैं आरकेएस को अब टीम में रखने वाला हूँ नहीं, मतलब MONS AWAKEN में अब थोड़ा ध्यान जा रहा है मेरा, वहाँ पे अब न्यू न्यू पोकेमॉन्स मैं ला रहा हूँ और देखता हूँ क्या कर सकता हूँ। फिलहाल सेलेबी तो मुझे बाई करना ही है MONS AWAKEN में, इस ये MONS AWAKEN मुझे बाई करना है।
और वहाँ का नहीं पता pokemon sun moon में कौन सा बाई करने वाला मैथ्सो लूनाला हो सके तो मैं बाई कर सकता हूँ, क्योंकि उसके पास मैजिक कोट है। और अक्सर लोग ना आ, कोई ऐसे मूव देखो pokemon sun moon में तो यार अनअवेबिलिटी वाला कोई पोकेमोन है नहीं, ठीक है, तो वहाँ पे बहुत काम आता है मैजिक कोट, जैसे कि डार्क वॉइड को रिफ्लेक्ट करने के लिए, या तो विलो विस्प या तो थंडर वेव वगैरह, इन सब मूव्स को बहुत ही काम आता है। और ख़ास करके टॉन्ट, तुमको पता ही कितना अनोइंग होता है। तो अगर बाई करना है तो या तो सेलेबी या तो मैच लूनाला परफेक्ट रहेगा। डूड चलो स्टार्ट करते हैं अपना बैटल। और यहाँ पे वो निकालता है स्वयं पे, उसके पास पक्का रेस्ट होगा, तभी इतना कॉन्फिडेंस से वो आया है यहाँ पे। तो वो रेस्ट यूज़ करने के बाद ही मुझे मारने वाला है, क्योंकि देखो बर्न के वजह से ना जो डैमेज वाला इफेक्ट होता है वो हाफ हो जाता है, तो मुझे ज़्यादा डैमेज पड़ेगा नहीं। बट मैं डिफेंस माइनस टू हूँ, वो भी देखना पड़ेगा। वो अगर मुझे ट्रैप में ले लेता ना तो मेरा हालत ख़राब हो जाता। डूड मुझे लगता है अब वो फंस चुका हुआ है, ठीक है। देखो स्लिप में वो आ चुका है, मैं अगर फायर स्पिन यूज़ करूँगा वो मेरे ट्रैप में आ जाएगा, मैं नाइट में यूज़ करूँगा बहुत डैमेज पड़ेगा। फायर स्पिन मैं यूज़ करता हूँ बट उसके बाद स्लिप टॉक था यार, मैं परेशान हो गया कि यार दूसरा वाला पड़ेगा तो हालत ख़राब हो जाएगा। डिफेंस माइनस वन नहीं हुआ, तो यहाँ पर मैं टॉन्ट यूज़ कर लेता हूँ ताकि वो स्लिप टॉक यूज़ ना कर पाए। तो भाई वो उठ चुका था, मैं अब सोच रहा था कि डार्क वाइड यूज़ कर ही लूँ क्योंकि ज़्यादा बेटर वही होगा। और लग जा, लग भी गया। नाइट पर यूज़ करूँगा भाई इसका गेम खल्ला से, अब ये बचने से रहा। भाई स्वयं अब तेरा क्या होगा?
भाई छोड़ दे, सुता हुआ हूँ, कम से कम उठने तो दे।
अच्छा बेटा उठोगे तुम मेरा बैंड बजा दोगे, मतलब तुमको छोड़ूं मैं अपना बैंड बजाने के लिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और एक टॉन्ट मार देता हूँ ताकि वो स्लिप टॉक यूज़, चलो अच्छा हुआ स्लिप टॉक ही यूज़ नहीं यूज़ किया था उसने, बस उसको पता होना चाहिए कि मैं यहाँ पे टॉन्ट ही यूज़ करूँगा, फिर भी वो अपने स्ट्रगल से मारा गया। अच्छा वो कोई ऐसा पोकेमोन निकालेगा जो मैं डार्कराई के अगेंस्ट ही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मैजिक कोट वाला पोकेमोन निकालता हूँ ताकि उसको रिफ्लेक्ट कर सकूँ। देखो मेरा तुक्का बिल्कुल सही हुआ, वेनासोर मैंने देख लिया था उसके वो टीम में ही, तो मैजिक कोट यूज़ करता हूँ ताकि लीच सीड उसे ही लग जाए। भाई साहब ये बहुत ही अच्छा स्ट्रैटेजी होता है, मतलब ये update के बाद बहुत अच्छा हो गया हुआ है कि यार तुम इस इन सब आ, मतलब मूव्स को भी रिफ्लेक्ट कर सकते हो। तो लीच सीड का मैंने रिफ्लेक्ट किया हुआ और वो यहाँ से निकल गया। इसके पास नॉक ऑफ होना चाहिए और रिकवर होना चाहिए, रेस्ट तो होगा नहीं तो ये बच नहीं सकता, तो बहुत अच्छा डैमेज पड़ने वाला है बर्न से इसको। और इसके पास क्या क्या हो सकता है, ठीक है भाई ये जा चुका है। तो भाई बहुत मजा आया बैटल करके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया, thank you.